हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके एलईडी टीवी में यहाँ पे नो सिग्नल का प्रॉब्लम आ जाता है तो अगर आप डिश एंटीना को अगर नहीं आप कनेक्ट किए हुए हैं अपने एलईडी टीवी में तो यहाँ पे बिना डिश एंटीना के हम वीडियो को प्ले करके आपको दिखाने वाले हैं। दोस्तों, मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बनाई हुई है, क्योंकि उस वीडियो पे काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि ये सक्सेसफुली वर्क नहीं कर पाता। इस वीडियो में मैं आपको डेटा केबल के द्वारा अपने मोबाइल का वीडियो अपने एलईडी टीवी में चला के दिखाऊंगा। ये मैं दूसरा वीडियो बना रहा हूं क्योंकि मैंने पार्ट वन इस पर बनाया हुआ है, तो वहां पे कुछ लोगों का कमेंट है कि यहाँ पे सक्सेसफुली वर्क नहीं कर पाता है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे दूसरा वीडियो बना रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एलईडी टीवी को ऑन किया, तो यहाँ से मैं ऑन कर देता हूँ। ऑन करते ही यहाँ पे नो सिग्नल का प्रॉब्लम आ जाता है, तो इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आपको दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं नो सिग्नल का प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपको करना क्या है, आपका आपको अपना एक डेटा केबल लेना है जिससे आप अपना मोबाइल चार्ज करते हैं, उसे आप अपने चार्जर से निकाल लीजिएगा। और डेटा केबल को निकाल लेने के बाद आपको अपने एलईडी टीवी है उसे आपको ऑन कर देना है और डेटा केबल को आपको एलईडी टीवी के बैक साइड में कनेक्ट कर देना है, जिससे हमारे मोबाइल का वीडियो हम अपनी एलईडी टीवी में चला पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सभी मैं स्टेप आपको करके पूरा दिखा देता हूँ कैसे आपको डेटा केबल को कनेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे हमारे पास एक डेटा केबल रखा हुआ है जो कि मैंने अपने चार्जर से निकाल लिया है। USB data cable को आपको लेना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये डेटा केबल है, इसका आपको एक सिरा अपने मोबाइल में लगाना है और दूसरा सिरा आपको अपनी एलईडी टीवी में लगा देना है, जिससे हमारा मोबाइल का वीडियो हमारी एलईडी में चल पाएगा, एलईडी टीवी में चल पाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक यूएसबी इन का ये जो स्लॉट है इसी में आपको इसी डेटा केबल को लगाना है। तो जैसे हम लगाएंगे तो आपको अच्छी प्रकार से लगा देना है, इसका सिरा आपको अच्छी प्रकार से एक सिरा आपको इसमें लगा देना है एलईडी टीवी में और दूसरा सिरा आपको अपने मोबाइल में कनेक्ट कर देना है। तो फटाफट से हम यहाँ पे काम कर लेते हैं। दोस्तों ये जो आपको दूसरा सिरा आपको मोबाइल में कनेक्ट करना है, कनेक्ट करने से पहले आपको अपनी एलईडी टीवी को आपको एक सेटिंग करनी पड़ेगी। आपकी एलईडी टीवी में क्या सेटिंग करनी पड़ेगी यहाँ पे मैं, आप, मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको टीवी का रिमोट लेना है सबसे पहले, और रिमोट ले लेने के बाद इस वाले ऑप्शन बटन को क्लिक करना है जहाँ पे आपका सिग्नल पकड़ता है एलईडी टीवी का एंटीना जहाँ से सिग्नल पकड़ता है, यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पे आपको मीडिया के ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है इस ऑप्शन को, तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और देन यहाँ पे आपको मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए हम मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं, जिससे हमारा वीडियो जो है हमारी एलईडी टीवी में चल पाएगा। यहाँ पे आपको मीडिया पे सिलेक्ट करके ओके कर देना है। तो हम फटाफट से ओके कर देते हैं। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से लोडिंग लेगा आपका एलईडी टीवी। और यहाँ पे अभी हमने यहाँ पे मोबाइल को कनेक्ट नहीं किया है डेटा केबल के द्वारा, तो यहाँ पे नो इक्विपमेंट लिख के आ रहा है यूएसबी, मतलब कि जो है अभी कोई भी इसमें जो है इक्विपमेंट नहीं लगा हुआ है, कोई भी यहाँ पे पेन ड्राइव या फिर USB data cable कनेक्शन नहीं है। तो यहाँ पे आप दोस्तों आपको करना क्या है, अपना डेटा केबल लगा दें। दोस्तों आपको अपना डेटा केबल अपने मोबाइल में आप कनेक्ट कर दीजिए, परंतु कनेक्ट करने से पहले आपको अपने मोबाइल में एक सेटिंग करनी पड़ेगी जिससे आपका वीडियो जो है, आपके मोबाइल का वीडियो आपकी एलईडी टीवी में चल पाएगा। यही सेटिंग पिछले वीडियो में मैंने नहीं बताई थी, तो यहाँ पर कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो गई थी जिनका वीडियो जो है एलईडी टीवी में नहीं चल पा रहा था मोबाइल का वीडियो। तो क्या सेटिंग करना पड़ेगा आपको अपने मोबाइल में, मैं आपको कंप्लीट स्टेप बता दूंगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को कंटिन्यू प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आपको मोबाइल की स्क्रीन पे मैंने लेके आ चुका हूं मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पे। और दोस्तों यहाँ पे आपको मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। दोस्तों आपको मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। आपके मोबाइल की ये जो सेटिंग है उसे आपको ओपन कर लीजिए और ओपन कर लेने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक एडिशनल सेटिंग ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे आपको सॉरी एडिशनल सेटिंग यहाँ पे आपको नहीं ढूंढनी है, यहाँ पे आपको एक डेवलपर ऑप्शन का ऑप्शन ढूंढना है। डेवलपर ऑप्शन जहाँ पे भी आपको मिल जाए वहाँ से आप उसे ओपन कर लीजिए। तो हमारा एडिशनल सेटिंग के अंदर डेवलपर ऑप्शन है, तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन दिखा रहा है, तो इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। आपके मोबाइल की सेटिंग अलग होगी तो आप डेवलपर ऑप्शन को ढूंढ लीजिएगा। दोस्तों डेवलपर ऑप्शन को ढूंढ लेने के बाद यहाँ से आपका ये ऑफ रहता है, तो आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। तो ऑन कर देने के बाद अब यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे किसी भी ऑप्शन को आपको टच नहीं करना है। जहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे आपको टच करना है। तो थोड़ा सा नीचे हम यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको यूएसबी डबिंग का ऑप्शन आपको ढूंढना है। जहाँ पे भी आपको मिल जाए यूएसबी डबिंग का ऑप्शन तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है यूएसबी डबिंग, तो डबिंग यहाँ पे आपको इसे ऑन कर देना है। तो चलिए हम ऑन कर देते हैं। जैसे आप ऑन करेंगे तो यहाँ से आपको ये ओके करने के लिए पूछेगा, यहाँ पे क्या आप इसे ओके करना चाहते हैं, यहाँ पे दिखाया जा रहा है, तो हम ओके कर देते हैं। तो ये हमारा यूएसबी डबिंग जो है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से हमारा यूएसबी डबिंग ओपन हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ से आपको करना क्या है, यहाँ से आपको बैक चले जाना है। तो हम यहाँ से बैक चले जाते हैं। और अब दोस्तों आपको क्या करना है, अपना जो है डेटा केबल है उसे आपको अपने मोबाइल में कनेक्ट कर देना है। तो चलिए हम कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों मोबाइल में डेटा केबल कनेक्ट कर देने के बाद थोड़ा वेट कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं यूएसबी 2.0 यहाँ पे लिख के आ चुका है। दोस्तों मैंने आपको बताना भूल गया, दोस्तों आप जैसे अपने मोबाइल में डेटा केबल को कनेक्ट करेंगे तो वहाँ पे ट्रांसफ़र फाइल का ऑप्शन आएगा, तो ट्रांसफ़र फाइल के ऑप्शन को यूज़ कर लीजिएगा जिससे आपका डेटा केबल कनेक्ट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आप किसी भी वीडियो को प्ले कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। आप, आपके जितने भी मोबाइल में वीडियो होंगे वो यहाँ पे शो होंगे, जितने भी फोल्डर होंगे वो यहाँ पे शो होंगे। मैं यहाँ पे वीडियो को आपको नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे कॉपीराइट स्ट्राइक आने का खतरा है मेरे चैनल पे। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा हम, हमारे साथ रिजल्ट मिला है। हमने जो मेहनत की है, अपना डेटा केबल को कनेक्ट किया है अपनी एलईडी टीवी में, वो यहाँ पे सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारा डेटा केबल लगा हुआ है हमारी एलईडी टीवी में। मैं आपको फेक वीडियो नहीं बता रहा हूँ, यहाँ पे डेटा केबल लगा हुआ है और हमारे मोबाइल में भी कनेक्ट हुआ है डेटा केबल, तभी ये चल पा रहा है हमारा वीडियो हमारी एलईडी टीवी में। तो मैंने part 2, मैंने इस पे part 2 बनाया हुआ है क्योंकि पार्ट 1 में कई सारे लोगों को समझ में नहीं आता और कई सारे लोगों का जो है प्रॉब्लम हो गया था, नहीं चल पा रहा था वीडियो। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने डेटा केबल को हटाया तो नो इक्विपमेंट लिख के आ चुका है। तो यहाँ पे जैसे आप डेटा केबल को कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपके मोबाइल में ट्रांसफ़र फाइल का ऑप्शन पूछा जाएगा। तीन ऑप्शन पूछे जाते हैं, चार्जिंग ओनली, ट्रांसफ़र फाइल। तो ट्रांसफ़र फाइल के ऑप्शन को यूज़ करके आप एलईडी टीवी में वीडियो को चला सकते हैं। तो दोस्तों कंप्लीट स्टेप मैंने आपको बता दिया है।